स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल idream academy पर। मैं हूं AnishSir और आज के इस सेशन में हम कंपनी अकाउंट के इशू ऑफ शेयर्स के इंट्रोडक्शन के पार्ट को करने वाले हैं। ये इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट है जिसमें आज हम इंट्रोडक्शन के ऊपर थोड़ा डिस्कस करने वाले हैं। बहुत से स्टूडेंट्स इस पार्ट को छोड़ देते हैं, थ्योरीज को ध्यान नहीं देते हैं, जबकि अगर देखा जाए तो मैक्सिमम एग्जाम्स में एमसीक्यूज या जो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो इसी पार्ट से आते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंपनी, कंपनी क्या होता है? देखिए, Partnership में जैसे कि हम लोग पढ़े थे कि मिनिमम क्या होते हैं, टू पर्सन होते हैं एंड मैक्सिमम फिफ्टी। इसमें हमने पढ़ा कि कंपनीज एट सेक्शन 2013 के द्वारा maximum number of person restrict किया गया है एक्सेप्ट ऑफ पीपीसी। अब कंपनी देखिए, जब 50 या 50 से ज़्यादा होता है तो उस बिजनेस को फॉर्म किया जाता है कंपनी के रूप में। कंपनी क्यों बनाया जाता है? सिंपल सी बात समझिए आप, अगर आपको कोई बिजनेस चलाने के लिए एक लाख रुपए चाहे तो single person a can carry, ten lakh rupees चाहे तो one partner, second partner and third partner, तीन चार पांच पार्टनर्स मिलकर भी बिजनेस में इतना कैपिटल इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। बट क्या होगा जब आपको ज़रूरत पड़े टेन करोड़ रुपीज़ की, इस सिचुएशन में आप क्या करोगे? तो इस सिचुएशन में हमें क्या है, सिंपल सा आंसर है कि हमें मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स चाहिए। मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स होंगे तो ये कैपिटल इंट्रोड्यूस करना हमारे लिए ईजी होगा। तो मैक्सिमम नंबर मतलब मोर देन फिफ्टी, अगर मोर देन फिफ्टी तो हमको टेन करोड़ ईजिली अवेलेबल हो सकता है। तो बात यहीं पर आती है कि जब हमें किसी ऐसे बिजनेस को करना होता है जिसके लिए बहुत ही ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत हो तो ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टनर्स चाहिए होते हैं, और ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टनर्स का मतलब हमें एक कंपनी फॉर्म करना पड़ता है। आइए इसके डेफिनेशन को देखते हैं। A company is a legal entity formed by a group of individuals to engage in and operate a business enterprise. मैंने अभी बताया कि लीगल एंटिटी, किसी भी कंपनी को अगर स्टार्ट करना है तो लीगल एंटिटी यानी कि लीगल उसके जितने भी फॉर्म, जितने भी वर्क हैं उसके अकॉर्डिंग वो फॉर्म किया गया होगा। और it is a group of individuals, partnership group of two और more individuals, maximum fifty, but it is minimum, it may be sometimes two, sometimes seven, sometimes fifty, but maximum has no limit.
ओके, तो so this is called as group of individuals और किसी भी बिजनेस एंटरप्राइज को चलाने के लिए। ठीक है, अब अगर हम इसी डेफिनेशन को प्रोफेसर हैने के अकॉर्डिंग देखा जाए तो उन्होंने क्या कहा था इसके बारे में, a company is an artificial person. Artificial person का मतलब क्या होता है? Man made. आर्टिफिशियल का मतलब क्या होता है? मैन मेड, जिसे इंसान ने खुद बनाया हो। और कोई भी कंपनी जो होता है उसे कौन बनाता है? हम बनाते हैं, तो इसलिए हम इसे आर्टिफिशियल पर्सन कहते हैं। तो a company is an artificial person created by law having separate entity with a perpetual succession and a common seal. आप आर्टिफिशियल कंपनी होता है, लॉ के द्वारा बनाया गया होता है, और सेपरेट एंटिटी मतलब कि इसका लीगल जो वर्क होता है वो अलग ही होता है, ये बाकी बिजनेस की तरह इसको ट्रीट नहीं किया जाता है, इसलिए इसे हम इसको कहते हैं separate entity with a perpetual succession and a common seal. इसका एक कॉमन सील भी होता है। ये क्या चीज़ होती है इसके बारे में आगे पढ़ेंगे हम लोग। सिंपली बस आप इतना ही जानिए कि जब ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है तो हम अपने लिए यानी कि आर्टिफिशियल एक बिजनेस फॉर्म रेडी करते हैं, आर्टिफिशियल पर्सन बनाते हैं जिसे हम एक कंपनी कहते हैं। ठीक है, अब जो कंपनी है वो कितने तरह की हो सकती है, तो काइंड्स ऑफ कंपनी अगर हम देखें कि काइंड्स ऑफ कंपनी कितने हैं, तो कंपनी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग कंपनी को मेनली तीन बेसिस पर डिवाइड किया गया है। Unlimited company, company limited by limited by guarantee, company limited by shares. ठीक है, तो अनलिमिटेड कंपनी यानी कि no limit of liability, personal property should be sell. कहने का मतलब आप Partnership पढ़े थे, Partnership में क्या था कि लिमिटेड लोन होता था? नहीं, वहां भी क्या था, अनलिमिटेड लायबिलिटी हुआ करता था। अनलिमिटेड लायबिलिटी कहने का मतलब ये होता है कि जब उस बिजनेस को वाइंड अप किया जाएगा यानी कि क्लोज किया जाएगा, तो उस समय अगर उसके लायबिलिटी को पेमेंट करने के लिए हमारे पास अमाउंट कम पड़ता है तो हम उसके जो पर्सनल एसेट्स हैं उनसे हम इस चीज़ को कंप्लीट करते हैं, यानी कि उससे हम लोग इससे पे करते हैं। तो अनलिमिटेड कंपनी में भी लायबिलिटी का कोई लिमिट नहीं होता। जब ये कंपनी बंद होती है तो शेयर होल्डर्स जो होते हैं यानी कि जो इसके ऑनर होते हैं उनके पर्सनल एसेट्स को भी सोल्ड कर दिया जाता है। लेकिन लीगली देखा जाए तो अभी के टाइम में ऐसा कोई कंपनी नहीं बनाया जाता है और कंपनी एक्ट भी अभी लगभग इसको बंद कर चुका है। अब देखा जाए कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, यानी कि इसमें क्या होगा, आपका लायबिलिटी का एक लिमिट होता है, आप उससे ज़्यादा लायबिलिटी नहीं ले सकते हो। नहीं ले सकते हो मतलब कि जितना आपका एसेट्स होगा कंपनी का या आप जितना कैपिटल इंट्रोड्यूस कर सकते हो, यानी कि कैश जो आता है वो एसेट्स को लेते हुए, तो जितना एसेट्स होगा आप उसी के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हो, अपने कैपिटल को रेज कर सकते हो और उतना ही लायबिलिटी आप मैक्सिमम उतना ही लायबिलिटी आप अपने ऊपर रख सकते हो, उससे ज़्यादा लायबिलिटी नहीं हो सकता। तो इसलिए हम कहते हैं इसे कि लिमिटेड बाय गारंटी। ये गारंटी दी गई रहती है कि हमारा जो एसेट्स है उससे ज़्यादा लायबिलिटीज नहीं होगा। और company limited by shares, limit of liability up to extent of nominal value of shares. Limited of by shares मतलब जितने उसके शेयर्स सोल्ड होंगे, जितना उसका कैपिटल बन सकता है उतना ही वो रेज करेगा यहाँ पर लायबिलिटी को। मेरी बात समझ में आई? यानी कि यहाँ क्या था कि एक लिमिट होता है लायबिलिटी का, कहाँ तक, जहाँ तक एसेट्स हमारे पास होता है। लेकिन यहाँ कहाँ तक होता है, जितना हमारा शेयर कैपिटल को इंट्रोड्यूस कर सकता है, उससे ज़्यादा हम लायबिलिटी यहाँ क्रिएट नहीं कर सकते हैं। अब कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी या कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स दोनों लगभग ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इन दोनों के ही तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। क्या है वो तीन पार्ट? पहला प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी और one person company. Private company, private company क्या होता है? सबसे पहले जानिए कि कंपनीज एक्ट में सेक्शन 2 सब सेक्शन 68 में प्राइवेट कंपनी के बारे में बताया गया है और ये रिस्ट्रिक्ट करता है राइट्स को। किस राइट्स को? तो शेयर्स के राइट्स को। यानी कि आप प्राइवेट कंपनी में अगर हैं तो आप अपने शेयर्स को पब्लिक को इशू नहीं कर सकते हैं। इसके इंटरनल जो मेंबर्स होते हैं उन्हीं को शेयर्स सोल्ड किया जाता है। इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ जो मेंबर्स होते हैं, ऑनर्स होते हैं, वो 200 है और मिनिमम इज 2। यानी कि प्राइवेट कंपनी अगर बनाना है तो मिनिमम कितना नंबर चाहिए? 2 and maximum number of members 200। और इसमें शेयर्स हम बाहर सेल नहीं करते हैं। सबसे मेन पॉइंट ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि प्राइवेट कंपनी में जो शेयर्स होते हैं, जो ऑनर्स होते हैं, वो इंटरनल मेंबर्स होते हैं, उन्हें कभी भी पब्लिक को इशू नहीं किया जाता है। जबकि अगर पब्लिक कंपनी की बात की जाए तो ये सेक्शन 2 सब सेक्शन 71 के अकॉर्डिंग इसमें मिनिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स क्या है? 7। यहाँ क्या था? 2। प्राइवेट कंपनी में मिनिमम नंबर 2 और पब्लिक कंपनी में 7। मैक्सिमम नंबर यहाँ 200 होता है और पब्लिक कंपनी में कोई भी लिमिट नहीं होता है। यहाँ पब्लिक को शेयर इशू नहीं किया जा सकता, लेकिन यहाँ पर पब्लिक को शेयर इशू किया जा सकता है।
इसके साथ ही अगर प्राइवेट कंपनी के अकॉर्डिंग आप रजिस्टर्ड किए गए हैं तो आपको अपने नाम के एंड में प्राइवेट लिमिटेड यानी कि पीवीटी एलटीडी कम से कम लिखना जरूरी होगा। जैसे अगर एबीसी कंपनी आपका नाम है तो एबीसी पीवीटी एलटीडी ये नाम डालना हमारा बहुत ही ज़रूरी होता है। जबकि अगर पब्लिक कंपनी में ये बात देखी जाए तो केवल लिमिटेड यूज किया जाएगा और उसके अलावा कुछ यूज करने की ज़रूरत नहीं है, या कभी-कभी लिमिटेड आप नहीं भी लगाते हैं तो भी चलेगा। लेकिन अगर प्राइवेट कंपनी है तो आपको प्राइवेट लिमिटेड उसके साथ ऐड करना पड़ेगा। और जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि it can not invite public for shares, मतलब कि पब्लिक को शेयर्स के लिए इन्वाइट नहीं किया जा सकता, लेकिन पब्लिक कंपनी में शेयर्स के लिए इन्वाइट किया जा सकता है। आई बात आपको समझ में? प्राइवेट कंपनी क्या होता है, सिंपल बात में समझिए तो प्राइवेट कंपनी जो कि जिसके शेयर्स केवल इंटरनल मेंबर्स ही परचेज कर सकते हैं, यानी कि पब्लिक को हम इशू नहीं कर सकते, वो प्राइवेट कंपनी, और जिसमें हम पब्लिक को इशू कर सकते हैं वो पब्लिक कंपनी। प्राइवेट कंपनी में minimum number of shares 2, public company में मिनिमम 7, प्राइवेट में मैक्सिमम 200 और पब्लिक में नो लिमिट, यहाँ कोई भी मैक्सिमम का लिमिट नहीं होता है। और प्राइवेट कंपनी में प्राइवेट लिमिटेड नाम लगाना अपने नाम के एंड में लगाना ज़रूरी होता है, जबकि पब्लिक कंपनी में केवल लिमिटेड लगाने से ही काम चल जाता है। आई होप आपको ये समझ में आ गया कि प्राइवेट कंपनी क्या है और पब्लिक कंपनी क्या है। अब आते हैं वन पर्सन कंपनी। इसमें सिंपल सी बात है कि मिनिमम नंबर ऑफ कितने होते हैं ऑनर, 1, मैक्सिमम नंबर 1, और ये सेक्शन 2 सब सेक्शन 2 के अंडर डिफाइन किया गया है। इसका paid up share capital should not exceeds rupees 50 lakh, average turnover of 3 years should not exceeds rupees 2 crore, यानी कि वन पर्सन कंपनी में मैक्सिमम जो इसका कैपिटल हो सकता है वो होता है 50 लाख रुपीज़, और इसका 3 साल में अगर एवरेज निकाला जाए तो 2 करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आई होप आपको ये बात समझ में आया कि कंपनी क्या होता है और इसके कितने टाइप्स होते हैं। फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। कंपनी यानी कि artificial person which is created by law, और जिसका अपना एक कॉमन सील होता है, यानी कि कंपनी उसे कहेंगे जहां मिनिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स 50 हो सकते हैं और मैक्सिमम अनलिमिटेड हो सकते हैं। मेनली अगर देखा जाए तो यही होता है, और आर्टिफिशियल पर्सन होते हैं वो। काइंड्स ऑफ कंपनी क्या होता है? काइंड्स ऑफ कंपनी में 3 रखे गए हैं, unlimited company, company limited by guarantee, company limited by shares, और इसके अंडर में 3 private company, public company and one person company आता है। अगर आई होप आपको ये पार्ट समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी के बारे में।
Incorporation of company. Incorporation of company कहने का मतलब टू रजिस्टर द कंपनी, यानी क्या वो स्टेप्स होते हैं जिसके द्वारा कंपनी अपने आप को लॉ के अंडर में रजिस्टर्ड करता है। तो सबसे पहला होता है प्रमोशन करना। जब कोई पार्टनर या मान लीजिए कोई वन पर्सन अगर ऐसा है जो कि स्टार्ट करना चाहता है एक कंपनी को, सबसे पहले एक बात जान लीजिए, वो पहला पर्सन जो किसी बिजनेस को यानी कि कंपनी को मेनली स्टार्ट करना चाहता है उसे हम बोलते हैं प्रमोटर। ये ध्यान रखेंगे कि पहला व्यक्ति जो उस कंपनी को स्टार्ट करना चाहता है, स्टार्टअप लेता है, उसे हम कहते हैं प्रमोटर। अब जब प्रमोटर कोई कंपनी स्टार्ट करना चाहता है तो वो क्या करेगा इस सिचुएशन में? सबसे पहले वो अपना पर्पस लोगों के बीच बताएगा, लोगों को बताएगा कि मैं क्या स्टार्ट करना चाहता हूँ, उसके क्या फ़ायदे हैं, किस तरीके से आप उसको कर सकते हैं, यानी कि प्रमोशन करेगा अपनी कंपनी का, और दूसरे शब्दों में कहें तो अपने कंपनी का वो एडवर्टाइज करता है। एडवर्टाइज करने के बाद चलो उसके पास मिनिमम जो नंबर्स होने चाहिए उतने नंबर ऑफ पर्सन्स आ गए, टू आ गए या सेवन आ गए। मान लीजिए वो पब्लिक कंपनी स्टार्ट करना चाहता है तो मिनिमम सेवन उसके पास लोग रेडी हुए कि हाँ चलो हम कंपनी मिलकर स्टार्ट करेंगे। अब एडवर्टाइज यानी कि पर्सन्स क्रिएट करने के बाद वो नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ता है, वो होता है इनकॉर्पोरेशन और रजिस्ट्रेशन ऑफ अ कंपनी। अब आपने अपने लोगों को तो जुटा लिया, अब आप क्या करोगे, गवर्नमेंट के अंडर में अपने आप को रजिस्टर्ड करोगे। रजिस्टर्ड करने के लिए आप क्या बनाते हो, अपना एक प्रोस्पेक्टस बनाते हो। प्रोस्पेक्टस में क्या होता है, नेम होता है, एड्रेस होता है, पर्पस ऑफ कंपनी, उसका कैपिटल, मतलब जितना भी उस कंपनी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो सब प्रोस्पेक्टस के अंडर में लिखा हुआ रहता है और वही प्रोस्पेक्टस रजिस्ट्रेशन के लिए लाया जाता है। अगर आपका कंपनी 2013 से पहले है तो ये अंडर कंपनीज एक्ट 1956 के अंडर में रजिस्टर्ड होता है, जबकि अगर वो 2013 के बाद है तो अंडर कंपनी एक्ट 2013 के अंडर में इसको रजिस्टर्ड किया जाता है। क्या उसके बाद थर्ड स्टेप होता है इसका कैपिटल सब्सक्रिप्शन, यानी कि कैपिटल कलेक्ट करना, मतलब कैश कलेक्ट करना बाय इशू ऑफ शेयर्स। तो थर्ड स्टेप में सबसे पहले उसने अपना एडवर्टाइज किया, कंपनी को रजिस्टर्ड किया, अब उस बिजनेस के लिए कैश कलेक्ट करेगा, यानी कि कैपिटल सब्सक्रिप्शन करता है, और जब उसके पास कैश आ जाता है तो वो उस बिजनेस को स्टार्ट करता है, कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस, यानी कि बिजनेस को यानी कि कंपनी को स्टार्ट करेगा। तो ये चार स्टेप मेनली इन्वॉल्व होते हैं किसी भी कंपनी को स्टार्ट करने के लिए।
अब हम करेंगे यहाँ पर फीचर्स ऑफ कंपनी के बारे में। तो सबसे पहला फीचर होता है separate legal entity. Separate legal entity कहने का मतलब क्या होता है कि कंपनी का जो नाम रजिस्टर्ड किया जाता है, कंपनी का जो नाम रजिस्टर्ड होता है वो कंपनी के अपने नाम पर होता है, न कि इसके मेंबर्स के नाम पर, इसका अपना नाम होता है। यानी कि अगर हम सिंपल वे में इस बात को समझें, मान लीजिए कि हमें एक लैंड खरीदना है, हमें मतलब कि कंपनी को एक लैंड खरीदना है, तो वो कंपनी के नाम पर खरीदा जाएगा, न कि मेंबर्स के नाम पर। तो इसे ही हम बोलते हैं सेपरेट लीगल एंटिटी, यानी कंपनी का अपना नाम होता है, अपनी पहचान होती है। उसके बाद सेकेंड आता है परपेचुअल एग्जिस्टेंस, <clears throat> मतलब इसका अपना खुद का वजूद होता है, ये खुद एग्जिट करता है या एंट्री लेता है, जो भी चाहे एक कंपनी खुद से करते हैं। यानी कि अगर किसी मेंबर का कंपनी के रनिंग के टाइम में ही किसी का भी अगर डेथ होता जाता है या फिर वो रिटायर हो जाता है तो इससे कंपनी को कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। जबकि हम Partnership में देखते थे या फिर सोल प्रोप्राइटरशिप की अगर बात की जाए तो अगर ऑनर मर जाता है तो क्या होता है, वो बिजनेस क्लोज हो जाता है। जबकि यहाँ अगर कोई भी मेंबर का डेथ हो जाता है या किसी रीजन से वो कंपनी से बाहर हो जाता है तो इससे कंपनी को कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। थर्ड होता है लिमिटेड लायबिलिटी। लिमिटेड लायबिलिटी कहने का मतलब मैंने अभी कंपनी के टाइम में आपको डिफाइन किया था कि इसका लायबिलिटी का एक लिमिट होता है, या तो वो अपने शेयर मैक्सिमम शेयर कैपिटल के अकॉर्डिंग लायबिलिटी ले सकता है या मैक्सिमम जो उसका एसेट्स हो उतना, उससे ज़्यादा वो कैपिटल रेज नहीं कर सकता, यानी कि लायबिलिटी रेज नहीं कर सकता। एक कंपनी का अपना कॉमन सील होता है। कॉमन सील कहने का मतलब क्या होता है कि जिसके अंडर में कंपनी अपना ब्रांड क्रिएट करती है या अपना एक नेम फेम क्रिएट करती है, जिसके अकॉर्डिंग उस कंपनी का एक अलग ही प्रारूप है। जैसे कि आप देखिए, कभी-कभी आप देखते होंगे आईएसआई मार्कर आता है, तो ये एक क्या है, सेपरेट एक ट्रस्ट का कहा जा सकता है कि ये ट्रस्ट का सील है, इंडियन गवर्नमेंट के ट्रस्ट का सील है आईएसआई मार्का। वैसे ही कंपनी का अपना जो ट्रस्ट होता है उसका सील एक कॉमन सील होता है जो कि हर एक टाइप पर क्रिएट किया गया रहता है और ये हमारे प्रोस्पेक्टस में भी गिवन रहता है। फिर होता है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स। एक कंपनी के जो मेंबर्स होते हैं, एक कंपनी के जो मेंबर्स होते हैं वो अपने शेयर्स को दूसरे को कभी ट्रांसफ़र नहीं कर सकते।
या वो कर भी सकते हैं, लेकिन एक अलग सिचुएशन होता है, उसके लिए एक कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, उसी के अंडर वो अपने शेयर्स को बस सेल कर सकता है या दूसरे को ऑनरशिप ट्रांसफ़र कर सकता है, लेकिन जनरली ये अपने शेयर्स को ट्रांसफ़र नहीं कर पाते हैं। ठीक है, separation of management from ownership, यहाँ कहने का मतलब कोई भी जो कंपनी होती है उसे हम जानते हैं कि लार्ज नंबर ऑफ पर्सन्स वहाँ होते हैं। अब जब इतने लोग किसी बिजनेस को चला रहे हो तो क्या ये पॉसिबल है कि सभी लोग मिलकर उस कंपनी को या उस बिजनेस को मैनेजमेंट कर सकें? ये कभी भी पॉसिबल नहीं है सिंपल तरीके में। तो इसलिए उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को बनाया जाता है या कुछ लोगों को यहाँ सेलेक्ट किया जाता है और उन्हें ही इस कंपनी के रनिंग से रिलेटेड जो मैनेजमेंट का जो काम है, जो वर्क है, वो उन्हें दे दिया जाता है, सबको नहीं दिया जा सकता। ये बात खास ध्यान रखेंगे आप। आई होप आपको ये समझ में आ गया। फीचर्स ऑफ कंपनी में हमने क्या समझा कि सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, यानी कंपनी का अपना एक खुद का नाम मौजूद क्रिएट किया गया रहता है। परपेचुअल एग्जिस्टेंस, यानी किसी भी मेंबर के डेथ होने से या उसके जाने से कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता। लिमिटेड लायबिलिटी, अपने शेयर कैपिटल या एसेट से ज़्यादा वो लायबिलिटी क्रिएट नहीं कर सकता, नहीं ले सकता। कॉमन सील, यानी कि अपना नाम के ट्रस्ट के लिए, ब्रांड के लिए कंपनी के एक अपना एक कॉमन सील होता है। ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स, कुछ सर्टेन टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं, उसके अलावा एक शेयर कभी भी दूसरे को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। Separation of management from ownership, मतलब कि जो maximum number of persons are involve in the company, तो उनको हम ज़्यादा मैनेजमेंट का वर्क नहीं दे सकते हैं, तो इसलिए हम क्या करते हैं, कुछ ही लोग को सिलेक्ट करके मैनेजमेंट का वर्क दिए रहते हैं, इसलिए हम कहते हैं separation of management from ownership. I hope इसका फीचर्स भी आपको समझ में आ गया होगा। आई होप आपको यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आज हमने कंपनी को जाना, इनकॉर्पोरेशन में किस तरह से कंपनी स्टार्ट किया जाता है, कंपनी कितने तरह का होता है और इसके फीचर्स क्या होते हैं, इसके बारे में हम जाने। नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि किसी भी कंपनी का जो शेयर कैपिटल होता है या शेयर्स, ये क्या होते हैं और कितनी तरह के हो सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, और अगर आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम या डाउट हो तो उसे हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करें, और please subscribe, like and share. Thank you.